Hi friends, welcome to my channel. आज मैं जो रेसिपी बना रही हूँ, अगर आपको शिमला मिर्च नहीं भी पसंद है तो आप इसको देखने के बाद ज़रूर ट्राई करोगे, क्योंकि सच में बहुत टेस्टी बनती है और खाने में बहुत ही लाजवाब है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक टमाटर, दो प्याज और एक मिर्ची लिया है। सबको छोटा छोटा काट लिया है और मिक्सी जार में डाल दिया है। उसमें मैंने आधा कप बेसन डाला है और दो से तीन चम्मच पानी डाला है। इसको पीस करके एक पेस्ट बना लेना है। अब पेस्ट को बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो बहुत ज़्यादा लिक्विड बैटर नहीं बनाना है। अगर आपको ज़्यादा लिक्विड लगे तो आप इस समय थोड़ा बेसन मिला लीजिए। फिर मसाला मिला लेना है। तो मैंने आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच भुना जीरा डाला है। सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहो तो यहाँ पे चाट मसाला का भी यूज़ कर सकते हो, अमचूर का भी यूज़ कर सकते हो। फिर मैंने इसमें बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती डाल दिया है और इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर लिया है। तो बैटर हमारा रेडी है। तो चलिए शिमला मिर्च को भी कट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे बड़ा साइज़ का शिमला मिर्च लिया है। अगर आपका शिमला मिर्च छोटा है तो आप दो ले लीजिए। और जो मैंने मेज़रमेंट बनाया है तो वो सफिशिएंट था ये एक शिमला मिर्च के लिए। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो क्वांटिटी आप उसी हिसाब से डबल कर लीजिए। तो ऐसे लेयर कट कर लेना है। तो बहुत ज़्यादा मोटा मोटा लेयर कट नहीं करना है। तो शिमला मिर्च का आपको आउटर लेयर को यूज़ करना है और जो मिडिल में सारा पार्ट है उसको कट कर लेना है ताकि हमारा जो बैटर है इसमें अच्छे से आ सके। तो सबको इसी तरह से कट कर लेते हैं। तो सबको मैंने काट लिया है। तो गैस की तरफ चलते हैं। तो मैंने यहाँ पे बड़ा तवा लिया है। तो ये नॉन स्टिक तवा है। तो फ्लेम को ऑन कर दिया है। तवा को गर्म कर लेना है। उसके बाद आपको शिमला मिर्च प्लेस कर लेना है और ये जो बैटर बनाया है वो शिमला मिर्च के जो मिडल में एम्प्टी पार्ट है उसमें फिल कर लेना है। तो बहुत ओवर फिल मत कीजिएगा वरना बाहर आ जाएगा। तो अपने हिसाब से आप सबको फिल कर लीजिए। उसके बाद इसमें आप ऑयल डाल दीजिए ताकि नीचे से अच्छे से बेक हो जाए। आप चाहो तो इसको कवर करके भी कुक कर सकते हो, ये ऐसे भी कुक हो जाता है। तो मैंने ऐसे ही कुक किया है। तो जब एक तरफ से ये कुक हो जाए तो इसको पलट लेना है। तो पलटते वक्त थोड़ा सा ये बिखर सकता है। तो अब आपको दोनों तरफ से इसी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको पका लेना है। अभी रेडी है। तो इसको सॉस के साथ सर्व कीजिए। ये सच में खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और ये ऊपर से देखने में क्रिस्पी है लेकिन अंदर से एकदम सॉफ्ट है। अब इसके बाद मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर दिया है। आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। तो रेसिपी बन करके रेडी है। आपको ये रेसिपी कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को ज़रूर हिट कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।